तो आज का पहला टॉपिक आपका इस साल का है तीन वर्ड। अक्सर कंफ्यूजन रहता है कि कहाँ use करेंगे, जिसका हिंदी होता है के अलावा, apart from, in addition to, besides. इन तीनों का हिंदी होता है के अलावा। कौन कौन सा? Apart from, in addition to, besides, तीनों का हिंदी क्या होता है? के अलावा। अब चलिए इनके use को समझते हैं सेंटेंसेस में। तो पहला आपका सेंटेंस है कि अंग्रेजी के अलावा मैं हिंदी बोलता हूँ। तो यहाँ पर के अलावा के लिए apart from, in addition to और Besides तीनों में से कोई एक का use कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। Apart from English I speak Hindi, in addition to English I speak Hindi, besides English I speak Hindi. तीनों आपका करेक्ट सेंटेंस है, यानी कि के अलावा का आप apart from, in addition to और Besides में से कोई भी एक ले सकते हैं। दूसरा आपका सेंटेंस है कि टीचिंग के अलावा मैं बैंक में काम करता हूं। In Addition to teaching या Apart from teaching या Besides टीचिंग, कोई भी आप ले सकते हैं। तो in addition to teaching I work in a bank, apart from teaching I work in a bank, besides teaching I work in a bank. बिल्कुल आपका तीनों का तीनों सेंटेंसेस करेक्ट है। तो तीसरा एग्जाम्पल देखते हैं। अंग्रेजी के सिवा मैं गणित भी पढ़ाता हूँ, यानी कि अंग्रेजी के अलावा। तो in addition to English I teach mathematics, ठीक है, besides English I teach mathematics या apart from English I teach mathematics, ठीक है। तो ये आपका हो गया apart from, in addition to, besides, जिसका हिंदी होता है के अलावा। सेंटेंसेस में आप तीनों में से कोई एक ले सकते हैं और उससे आप सेंटेंस बना सकते हैं।